प्रार्थना के बारे में साथ बाइबल आयतें। यदि मेरी प्रजा के लोग जो मेरे कहलाते हैं, दीन होकर प्रार्थना करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरें, तो मैं स्वर्ग में से सुन कर उनका पापक्षमा करूंगा और उनके देश को जिय यहोवा ने मेरे गिलगिल आने को सुना है। उसने जो मेरी ओर कान लगाया है इसलिए मैं जीवन भर उसको पुकारा करूंगा। दुष्ट लोगों के बलिदान से यहोवा ध्रिना करता है परंतु वल सीधे लोगों की प्रार्थना से प्रसन होता है। प्रभू येशु ने उनसे कहा अपने विश्वास की घटी के कारण क्योंकि मैं तुम से सच कहता हूँ यदि तुम्हारा विश्वास राइके दाने के बराबर भी हो तो इस पहार से कह सकोगे कि यहां से सरक कर वहां चला जा तो वह चला जाएगा और कोई बात तुम्हारे लिए अन्होनी ना होगी जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में ना पढ़ो आत्मा तो तैयार है परंतु शरीर दूरबल है किसी भी बात की चेंता मत करो परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन प्रार्थना और बिंती के द्वारा के साथ परमेश्वर के सम्मुख अपस्थित किये जाएं तब परमेश्वर की शान्ती जो समझ से बिलकुल परे है तुम्हारे रिदय और तुम्हारे विचारों को मसी यीशू में सुरिक्षत रखेगी इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो जिससे चंगे हो जाओ धर्मी जनकी प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है परमेश्वर आपको आशीश दे आमीन प्रभू इस वच्चन को पढ़े और सुने जाने तक आपको आशीश दे सभी भाई बहन इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर जरूर करें ताकि और लोग भी प्रभू को जान सके और बचाए जाए आमीन